Hello friends, welcome back to my channel. और आज की वीडियो में मैं आपके लिए nursing care plan लेकर आई हूँ nephrotic syndrome पे। तो इसके डायग्नोसिस मैं आपको यहाँ से दिखा दूँगी इस बुक से, जो कि आप फॉलो कर सकते हो। और अगर आप फॉर्मेट देखना चाहते हो तो आप फॉर्मेट हमारी वीडियोस में देख लीजिए, पीडियाट्रिक के भी हैं फॉर्मेट और आपके मेडिकल सर्जिकल के भी फॉर्मेट आपको मिल जाएंगे। तो ये nephrotic syndrome की कंडीशन है जिसमें कि प्रोटीन की प्रॉब्लम आती है, प्रोटीन यूरिया की प्रॉब्लम उसमें हो जाती है, स्वेलिंग होती है, ठीक है। एंड ये आप देख सकते हो जितने भी प्रॉब्लम्स nephrotic syndrome में थी वो यहाँ पर लिखी हुई हैं। और क्लिनिकल फीचर्स आपके लिए हेल्पफुल हैं कहाँ पर, जो कि आप फिजिकल एग्जामिनेशन लिखते हो, प्रेजेंट मेडिकल हिस्ट्री लिखते हो, और चीफ कंप्लेंट्स में आप ये चीज़ें ऐड कर सकते हो, ये वाली चीज़ें, जैसे कि आप लिख सकते हो पेशेंट is suffering from, या फिर child is suffering from fatigue and malaise, decrease appetite, vomiting, diarrhoea, weight gain. ये चीज़ें आपको, ये कुछ कुछ चीज़ें आप चीफ कंप्लेंट्स में लिखो। और nursing diagnosis के लिए ये आपका हेल्पफुल हो जाएगा बहुत ज़्यादा। ये असेसमेंट है। एंड nursing diagnosis के लिए मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाऊंगी। ये पहला डायग्नोसिस है nephrotic syndrome के लिए risk for impaired skin integrity related to oedema and decreased circulation. तो एक्सेप्टेड आउटकम आपका क्या लिखोगे, यानी कि जो गोल होते हैं ना वही एक्सेप्टेड आउटकम आप लिख लो ये वाला। और इंटरवेंशन और रैशनल आपके पास है, इम्प्लीमेंटेशन आपको लिखना होगा इसमें, एंड इवेलुएशन भी यहाँ पर दी हुई है। देखो बहुत ही अच्छे से दिया गया है, लेकिन आपको थोड़े से कॉलम बनाने हैं, बॉक्सेस बना लेने हैं आपको छोटे छोटे, जिसमें कि आप लिखोगे nursing diagnosis, ठीक है, एक बॉक्स में, फिर आप एक्सेप्टेड आउटकम या फिर गोल लिख सकते हो, to improve the skin integrity ऐसे भी लिख सकते हो आप, मेंटेन the skin integrity ये भी लिख सकते हो आप। इंटरवेंशन लिखोगे, रैशनल भी लिखोगे, नहीं लिखना है तो रहने दो, और डायरेक्ट आप इम्प्लीमेंटेशन करिए और इवेल्युएशन ये लिख दो, ठीक है। इसमें इन्होंने ऐसे करके क्वेश्चन मार्क लगाया, तो आप ऐसे भी लिख सकते हो कि skin integrity of the patient is maintained, ऐसे भी आप लिख सकते हो। जो मैं आपको वर्बली बता रही हूँ ना वो आप थोड़ा सा सुन लीजिए। अभी नेक्स्ट डायग्नोसिस देख लेते हैं। तो ये हमारा next diagnosis for infection related to urinary loss of gamma globulin and immunosuppressive therapy. Accepted outcome आपका ये हो गया, और इंटरवेंशन एंड रैशनल इम्प्लीमेंटेशन भी आप कर लो। इम्प्लीमेंटेशन ज़्यादा मुश्किल नहीं होती, इंटरवेंशन ही इम्प्लीमेंटेशन में आता है, उसमें डन आपको करना होता है, या फिर आप उसमें ईडी लगाना चाहिए आपको। ये देखिए यहाँ से आप सब चीज़ें नोट कर लीजिए। नेक्स्ट डायग्नोसिस की तरफ बढ़ते हैं हम।
तो नेक्स्ट है हमारा risk for deficit fluid volume intravascular related to proteinuria oedema effect of diuretics. So diuretics भी चलते हैं nephrotic syndrome में क्योंकि ये किडनी की प्रॉब्लम है एंड इसमें ये दो मेन प्रॉब्लम्स होती ही हैं। तो एक्सेप्टेड आउटकम आपका आप, आप लिख लीजिए इधर से एंड इंटरवेंशन एंड रैशनल। ये फिर ये कंटिन्यू यहाँ से चल रहा है ना, वही चीज़ है, कंटिन्यूशन में है ये। सो ये नेक्स्ट डायग्नोसिस में काफ़ी सारे डायग्नोसिस आपको काफ़ी हेल्प हो जाएंगी। ये तीसरा डायग्नोसिस आप देखो, excess fluid volume related decreased excretion of sodium and fluid retention, accepted outcome. उसके बाद इंटरवेंशंस हैं, तो आपके लिए हेल्प हो जाएगी इसमें। nephrotic syndrome के लिए मुझे कुछ कमेंट आए थे तो उस बेसिस पे मैंने ये वीडियो बना दी है। फॉर्मेट के लिए अगर आप सोचो फॉर्मेट भी आपको चाहिए तो फॉर्मेट तो हमारी बहुत सारी वीडियोस में आपको फॉर्मेट मिलेंगे, nursing care plan के, case study के, प्रेजेंटेशन है टॉक्स के, तो वहीं से आप फॉर्मेट फॉलो कीजिए प्लीज़, ठीक है। और डायग्नोसिस जो मेन चीज़ होती है वो आपको लिखना है, इधर से आपको डायग्नोसिस हेल्प हो जाएगी। एंग्जाइटी का है ये नेक्स्ट डायग्नोसिस, जिसमें कि आप बहुत अच्छे से इंटरवेंशन और रैशनल देख सकते हो। आपको इम्प्लीमेंटेशन और इवेल्युएशन का एक कॉलम और बनाना पड़ेगा इसमें। और अभी नेक्स्ट देख लेते हैं हम। तो ये देखिए नेक्स्ट डायग्नोसिस, सॉरी ये इंटरवेंशन और इम्प्लीमेंटेशन ही है इसमें भी। तो ये जो है बुक, ये एक्चुअली टेन ईयर है, सॉल्व्ड क्वेश्चन पेपर होते हैं ना वो है ये, उसमें से मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये मेरा पुराना है, पोस्ट बेसिक का है ये, फर्स्ट ईयर वालों का, जिसमें कि पीडियाट्रिक का है ये, nephrotic syndrome का कंडीशन में। तो चार हमने डायग्नोस हमने देख लिए इसमें, जो कि आपकी बहुत हो जाएंगे, आप बना सकते हो चार डायग्नोसिस। एक आपको पांच बनाने तो नॉलेज डेफिसिट का बना लो। एंड फ्रेंड्स अपने आप कमेंट करते रहिए, मुझे आपके टॉपिक लिख दीजिए, मैं वो टॉपिक डायरी पे नोट कर लेती हूँ, जैसे ही मेरे पास अवेलेबल होते हैं मैं अपलोड कर देती हूँ। और आप बस कमेंट कर दीजिए, मैं ताकि उनको नोट कर लूँ आपके सारे चीज़ों को। आपको बहुत जल्दी, अगर कोई भी चीज़ आपको बहुत जल्दी चाहिए, ठीक है, आपको रिक्वायरमेंट है कि आपको जल्दी चाहिए कोई आपकी रिक्वायरमेंट क्राइटेरिया, तो फिर आपको हमारा फॉर्मेट देखकर अपनी बुक से ही बनाना पड़ेगा। आप थोड़ा सा बुक को खोजबीन कीजिए, कई बार आप सोचते हो कि इस बुक में नहीं मिल रहा है या उस सब्जेक्ट की बुक है, तो आप दूसरी बुक भी देख लो, कई बार दूसरी बुक में आपको चीज़ें मिल जाती हैं, ठीक है। ऐसा आपको करना है। अगर आपको आपका रिक्वायरमेंट आपको टाइम से नहीं मिल रही है मेरे पास से, तो आप खुद ही बनाने की थोड़ा कोशिश करो। और पूरा आप अगर डिजीज़ कंडीशन को पूरा एक बार थॉरली पढ़ लेते हो तो आप उसको उसके ऊपर ncp भी आराम से बना पाओगे। case study और प्रेजेंटेशन तो मुश्किल होती ही नहीं, तो उतारनी होती है, चेपा मारना पड़ता है पूरा का पूरा, क्योंकि उसमें case study होती है तो सब कुछ आपको case study से लिखना होता है, प्रेजेंटेशन भी ऐसी होती है, हेल्थ टॉक भी ऐसी होती है। ncp जो फिजिकल एग्जामिनेशन होता है, जो छोटे मोटे फॉर्मेट होते हैं वही डिफिकल्ट होते हैं, और nursing diagnosis बनाना मुश्किल होता है। तो वो आप अपनी बुक में ढूंढने की कोशिश करो, बुक में नहीं मिल रहे हैं तो इंटरनेट पे सर्च करो। अगर आपको जल्दी चाहिए, अगर आपको बहुत देर में चाहिए, काफ़ी टाइम है, तो आप थोड़ा हमारे साथ जुड़े रहिए, नोटिफिकेशन को ऑन रखिए, बेल को, एंड कभी ना कभी मैं देखती हूँ आपका रिक्वायरमेंट भी ज़रूर आपको मिल जाएगी। Okay friends, thank you.